तो आज किस लेक्चर में हम फाइरवेस का यूज करके फॉन नम्मर पर OTP सेंड करेंगे तो चलिए बदाउट वेस्टिंग टाइम मैं स्टार्ट कर लेता हूं और अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो उसको जरूर देख लीजेगा अबना आपको जो दिक्कत बोला भी था कि आप क्या करें अपनी फाइरवेस कन्फिरेशन वो डाल लीजिएगा अभी मैंने नहीं डाली है मैं इस लेक्चर को अभी पॉस कर रहा हूं फिर मैं रिजूम करूंगा अपनी क्रेडेंशल डाल करके और इस फाइल को मैं कर दूंगा क्लोज तो चलिए मैं आपको ना एक प्रूफ देता हूं सबसे पहले तो देखिए यहां पर अगर आप अपने फाइरवेस के नदर जाओगे और यह जो आपका ऑथेंटिकेशन सेक्षन है ऑथेंटिकेशन में आपको जो यूजर सेक्षन आ रहा है आपका तो इसमें यहां पर आपको जैसे हम क जाए मिनस एक यूजर आईडी जो एक क्रेट होती है जब भी आप एक OTP सेंड करते हो हमेसा और यहां पर आपको क्रेटर और वो डेट मिल जाती है तो आप यहां पर जाकर कि देख सतो जब आपका OTP सेंड हो जाए मैं यह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मेरा वहां पर मो पुल्ड करने जा रहा है तो सबसे पहले आपको करने करें यहां पर एक New Folder क्रेट कर लेना है फोलडर नम इस तो यहां पर यह और देखिये मेरे को यहां पर कुछ और जरूद पढ़ने वाली है जैसे कि मेरे को यहां पर जरूद पढ़ेगी यूज इस्टेट की तो मैं भी वह यहां पर जो है यूज करी लेता हूं use state and अपना use ref आएगा reference तो यह basically मेरे को need पढ़ने वाली और यहाँ पर मैं firebase वाली file को क्या करने वाला हूँ यहाँ पर include करने वाला हूँ means import करने वाला हूँ और कुछ नहीं करने वाला तो यहाँ पर मैं लिखूंगा import और यहाँ पर आपको अपना firebase जो हमने export किया हुगा है आई हूप आपको पता होगा वह यहाँ पर यूज करने वाला हूँ भी मैंने एंटर कर दिया था तो यह पता नहीं कहां से आ गया है मेरे को इससे नहीं लेकर करके आना है यह तो विसकली एप है विसकली जो भी विसकली package था अब मेरे को इसका पात देना अब मैं फिलाल में एक div बना लेता हूँ और यहाँ पर मैं div में लिख देता हूँ एक h1 heading जिसमें हम लिख देते हैं like phone authentication या phone otp authentication जो भी आपको सही लगता है वो आप लिख सकते हो अपनी तरीके से phone otp authentication अब देखें मैं यहाँ से सबसे पहले इसको component को हमारा main purpose है पहले run करके check करना कि चल भी राया नहीं प्रॉपर तरीके से तो हम export कर देते हैं export default एंड यहां से जो है अपना auth हमने export किया इसको मेरे को use करना है क्योंकि अभी क्या होता ही यह आ रहा है इसक लिए default जो है मैं app.js में जाऊंगा और यहां पर जो है यह इसको बाकी code हम अठा दिते हैं यहां पर मेरे कोई इन सब का काम नहीं है तो यहां से मैं यह पूरा अठा दिता हूँ डिप को आप रखना चाहो तो रख सकते हो class ने मैं app देना चाहते हो यहां पर मैं अपना auth component जो है use करूँगा तो जिख सकते हो मैं ने एंटर किया मेरा इसने बिसली इंपोर्ट कर लिया है अभी यहां पर हम जो है sorry मैंने यहां पर इसको close तो किया ही नहीं तो component मैंने close कर दिया tag अभी यहां पर जैसे page refresh होता अभी basically compiling हो रही है मेरी application की तो हो चुका है यहां पर phonotp authentication proper heading आ चुके उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको अब मेरे को क्या करना है अपना auth.jsx पर work करना है मेरे को यहां पर क्या करना होगा अभी मेरे को सबसे पहले तो अपना page design करना पड़ेगा उसके लिए तो यहां पर सबसे पहले दि capture जिसमें आपको city चीज करने पड़ते हैं कभी cycle चूज करने पड़ते तो ऐसा होता है बट वो हम user को सो नहीं कराएंगे हम ऐसा कोई टिक नहीं देंगे कि उसको टिक करें और अपना recapture फिल करें तो हम उसको ऐसा नहीं देंगे वो hidden रहेगा आपको न यहां पर यहां पर पर आएगा वह capture तो उसके लिए आप यहां पर जो है एक डिप बना सकते उसके लिए मीन से एक डिप बनाना पड़ेगा आपको उसके लिए और वह designer का काम है नर्स से कहीं पर पहीं रख सकता है वह आपके उपर करता है यहाँ पर हम यहां पर मेरे को क्या करना पड़ेगा हमारा यहां पर वीपर्पस क्या होना अच्छी जैसे मैंने एक बार मोबाल नंबर डाल करके घ्रत तो सबसे पहले मैं एक इंपूट बना लेता हूं अब यह जो input का हम लग लेते हैं like telephone करके means type तो इसका tel कर लिया है placeholder में यहाँ पर डाल देता हूं placeholder में लिख देता हूं यहाँ पर like enter your phone number या enter your like हमने लिख दिया enter your phone number यहाँ पर ध्यान रखेगा कि आपका जो है country code के साथ भी हमें phone number डालना पड़ेगा तो आपको जो लगत है like आप इस तरीगी से भी placeholder दे सकतो like मैंने दे दिया मैं इंडिया से हूं तो like मैंने कुछ इस तरीगी से दिया 12345678910 तो कुछ इस तरीगी का विसलिए आपका mobile number होना चाहिए यह मैंने एक placeholder में के example set कर दिया value के लिए यहाँ पर हम इसलिए भी उपर बनाएंगे और य तो इसके लिए मेरे को यहाँ पर जो है अपने states वगरा यूज करने पड़ेंगे तो यहाँ पर हम और के अंदर आ जाते हैं तो सबसे पहले हम phone number की values store करने के लिए हम use state यूज करेंगे तो यहाँ पर आपका phone number store करेंगे phone number set phone number set phone number sorry अब यहाँ पर जो है हम use state का use कर लेंगे जिसमें starting में मैं empty रख देता हूँ और यह जो phone number की value है sorry phone number जो है इसको हम यहाँ पर variable को यहाँ यूज कर लेंगे और on change पर हम क्या करेंगे basically एक method हम call करेंगे जिसका name हम रख लेते हैं like जो आपको सही लगे वो आप रख लीजीगा मैं यहाँ पर रख लेता हूँ तो यहाँ पर मैंने लिखा e.target.value तो यहाँ पर जो है मैं क्या कर रहा हूँ जैसी वो change होगा तो इसकी value ले ले रहा हूँ अभी मैं method को call करूंगा button पर just send OTP पर तो मैंने क्या किया है जैसे change होगा कुछ भी input डालेगा तो user का जो भी value होगी वो यहाँ पर चली जाएगी अब मैं क्या करता हूँ एक button भी बना लेता हूँ एक button के ऊपर हम जो है method call करेंगे button में मैंने लिख लिए like send OTP send OTP यहाँ पर हम वो call करेंगे method like on click पर on click यहाँ पर मैं handle send OTP रख लेता हूँ इसका name handle send OTP तो यह हमारा बिसली method होने वाला है जो कि बिसली call होगा तो अभी यह method हमने बनाया नहीं है बना लेना है तो यहाँ पर आऊंगा मैं और अपना method जो है create कर लेता हूँ const handle send OTP is equal to और अपना set arrow method इसके अंदर हम बार में working करेंगे पहले हमें जो है कुछ और use state यूज़ करने हूँ जैसे मेरे को verification ID मिलेगी जो कि इसके लिए set करनी पड़ेगी क्योंकि मेरे को use करनी पड़ेगी उसके लिए तो यहाँ पर मैं const एक मैं verification ID और यहाँ पर मैं रख लेता हूँ इसका set verification ID तो भी मेरे को capital करना है set verification ID is equal to use state हम use करेंगे use state इसको भी मैं starting में रख देता हूँ empty अब मेरे को जो है recapcha के लिए मेरे को यहाँ पर reference use करना पड़ेगा use ref क्योंकि मैं उसमें क्या करूँगा अपना जो recapcha है जो भी उसका verify होगा जो भी reference होगा वो मैं अपने एक variable में डलवाऊंगा तो const recapcha reference या कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आपको से लगता है use ref यहाँ पर मैं starting में इसको रखूंगा अपने mobile पर वो हमें कैसे करना इसके लिए हमें यहाँ पर जो है सबसे पहले इस method के अंदर आना है तो हमें सबसे पहले अपना recapcha create करना होगा जो भी हमारा capture होगा वो हमें create करना पड़ेगा उसके लिए तो हम यहाँ पर Firebase का use करेंगे तो new जो भी हमारा Firebase है Firebase.auth देख सकते हो suggestion में भी आरा मेरे पस यहाँ पर आएगा ReCapture Verifier यह देख सकते हो आपको आरा suggestion में ReCapture Verifier जैसा कि अभी आप देख बार हो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हो अब आप बोलोगे यह आईडी कहाँ पर define की हुई है यह भी हमने ID define नहीं की हुई है तो यहाँ पर अब हम क्या करते हैं यह ID हमें कैसे मिलेगी हम यहाँ पर क्या करते हैं यह जो हापका handle send OTP OTP जब call होगा तो उसी के अंदर हमें जो है यहाँ पर create करना पड़ेगा कुछ इस तरीके से हम चैक करेंगे जो भी हमारा इसको हमें clear भी करना होगा जब जब हमारा इस send OTP पर क्लिक होगा क्या होगा जैसे मान की चली यहाँ पर आप कैप चा आ गया देन हम क्या करते हैं यहां पर जो है send OTP पर क्लिक करेंगे तो वो CAPTCHA का जो Verifier है उसके साथ हमें send करना होता है जब वो OTP जाता है अब अगर आप अगिन send OTP पर क्लिक करोगे तो वो जो reference था वो means carriage में चला गया means उसका कुई काम नहीं है तो उसे हमें refresh करना पड़े है रीकेप्चा को तो उसके लिए हमें यहां पर एक condition भी एड़ करनी पड़ेगी तो हमारा जो रीकेप्चा reference है इसको हमें check करना पड़ेगा रीकेप्चा reference dot current अब इसके अंदर आपको पता कैसे चला यह dot current कहा से आगे यह तो इसके लिए हम क्या करेंगा भी जैसे मैं आभी आपको बताता हूं सबसे पहले मैं नीचला वाला part create करता हूं जब आपको understand होगा तो यहां पर मैं equal लगाऊंगा यहां पर जो है मैं इसको एक variable में store कर लूँगा const verify करके मैंने एक variable बना लिए verify जिसमें आपका recapture verify जो भी verify होता है वो बिसकली save होगा अब मेरे को क्या करना है यह जो आपका recapture verify एस के साथ मेरे को इसमें second argument भी देना होता है तो यहां पर आप लेखोगे i n i sorry i n v i s i v l e meaning mistake मत कर देना यहां पर मैंने double को लगा दिया है तो यहां पर आएगा आपका invisible तो यह आपको कर देना है अब यह जो है आपका अभी जो है आपका sony होगा capture क्योंकि यहां पर यह जो है id यह जो आईडि आप देख पार हो यह भी किसी को assigned नहीं है तो इसको हमें कैसे बिसकली assigned करना है वह भी मैं आपको बताता हूं कैसे होगा यह जो आपका div है इसमें हमें यहां पर एक reference रखना पड़ेगा तो reference रखने के लिए यहां पर जो है हम एक्वल एंड यहां पर जो है आपका सो नहीं होने वाला है जो भी आपका बिसकली CAPTCHA होगा जैसी आप send OTP पर call करोगे तो आपका verify यहां पर आ जाएगा फिर यह verify हम पास करने वाले हैं अपने यहां पर आपका आना चाहिए फॉन नमबर तो यह देख सकते हो आपका आ चुका है sign in with phone number इसलिए OTP authentication है तो इसलिए हमें यहां पर sign in with phone number कराना पड़ेगा और यहां पर आपको सबसे पहले प्रोवाइड करना होता है आपका phone number जो भी आपके phone number की value होगी और आपको यहां पर verify प्रोवाइड करना होगा जो भी आपका capture verify होता है means capture की जो इसलिए उसका verify या जो object है उसे हमें provide करना पड़ेगा तो यहां पर इसका जो basically object variable है यह है verify तो इसको यहां पर प्रोवाइड कर देना है तो जोकि recapture verify का जो एक proper जो object बन करके आया वह हमें यहां पर provide करना है क्योंकि इसके अंदर जो है basically वह capture है जो कि उसका object है जो कि यहां पर अभी आपको मिल गया जो आप रखना चाहते हो वह आप रख सकते हो और यहां पर मैंने फिर start किया देखिए एक तो होगे आपका then part and एक होता है आपका catch तो हम यहां पर अगर कुछ error आती है तो sending OTP तो like आपकी जो error है वो मैंने यहां पर सोकरा दिये अब यहां पर क्या है जब भी आपका यह confirmation result चलेगा तो उस case में हमें क्या करना है यह set verification ID बनाया है यह हमने इसके लिए देखने के लिए नहीं बनाया है क्योंकि आगे चल करके हम verify करेंगे न तो इसके लिए इसकी हमें जरूद पढ़ने वाली यह verification ID की तो जब हमार अब इसकी OTP send हो जाएगा प्रॉपर तरीके से तो हम set verification ID में set verification ID को set करेंगे means verification ID को हम set करेंगे तो उसके लिए हम use करने वाले है set verification ID तो यहां से जो हम confirmation result जो हम use कर रहे हैं उसका हम use करेंगे dot इसके अंदर से हम verification ID निकाल लेंगे जिसके अभी आप देख पार हो मेरे को suggestion में भी आरा verification ID तो यहां पर यह जो है आपका proper working हो रहा है और यहां पर अगर आप चाहो तो कुछ और logic लगा सकते हो OTP send होने के बाद जो भी आपका logic होता है यहां पर वह आपना logic लगा सकते हो देन यह काम हो गया आपका और यह ठीक चलेगा चैक करते हैं एक बाद रिफ्रेस्स किया अभी यहां पर लाइक मैं अपना mobile नमबर टालता हूं और मैं यहां पर जो है अपना इंबलर कर रहा हूं इस दिन नमबर के लिए यहां पर मैं बोलूंगा भी नहीं अपना mobile नमब चेक करते हैं इसके लिए क्या प्रॉलम आई है भी यहां पर प्रॉलम आई है तो ओध आर्क्यूमेंट टेरर इसके प्रॉलम है यहां पर अभी कुछ चेक करते हैं कि कहां प्रॉलम हुई है तो यहां पर कहां पर प्रॉलम हुई है चेक करता हूं मैं यहां पर जो है हमें एक डिप भी तो क्रिट करना पड़ेगा बात में तो यहां पर अभी हमने हमने वह क्रिट क्या ही नहिं हим है तो उसके लिए यहां पर जो है एसको दूर्फ करेंगे लिए जरूरी है यहार कूछ नहीं होगा के हप्चा एक और कुछ नहीं है यहां पर मैंने div बनाया और div को मैं id दूँगा यहां पर div और यहां पर मेरे को id तो provide करनी पड़े गी और id मैंने दी नहीं और मैं अपना code run करना start कर दिया तो यहां पर मैंने दिया रीकेप्चा चलना चाहिए एक दम मैं इसके लिए स्टार्ट करता हूं दुवारा से तो मॉइल नमर डाल लौंग अभी मैं and send OTP तो मैंने send OTP पर क्लिक किया देख सकते हो यहां पर आपका रीकेप्चा क्रिएट हो चुका है जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो मेरे साइड में और अभी मेरा मॉइल नमर पर OTP आने वाला मेरी voice उपन है देख सकते हो OTP आया भी तुरंत मैं screenshot भी प्रोवाइड देखें मेरी मॉइल की voice आईगी मैं दुबारा से send OTP पर क्लिक करता हूं और recap चा देख सकते हो अगे रिफ्रेस्स हो चुका है मेरा and मेरे को OTP आएगा भी आवाज आएगी मॉइल की देख सकते हो मेरे पास OTP आचुका है मैं screenshot लेकर के भी यहां पर वीडियो पर लगाने तो आपको understand हो चुका है कि basically यहां पर क्या working चल रही है और proper work कर रहा है नहीं वह basically यहां पर हमने ID प्रोवाइड नहीं की हुई थी यहां पर डिव हमने बनाया नहीं हुआ था इसलिए यहां पर इसको problem हो रही थी find out करने में तो I hope आपको understand हो चुका हुगा next lecture दीकर नहीं